Kartik Aaryan की फिल्म chandu champion इस समय काफी चर्चा में है। लेकिन क्या किसी को पता है कि kartik aaryan की फिल्म chandu champion एक रियल बेस्ड स्टोरी पर आधारित है? ये पहली बार नहीं हुआ है जब किसी फिल्म की कहानी रियल लाइफ पर आधारित हो। इससे पहले भी कई फिल्मों की कहानी रियल लाइफ हीरो पर आधारित आ चुकी है। अजय देवगन की फिल्म मैदान हाल ही में रिलीज हुई थी, जो कि खेल से संबंधित फिल्म थी, जो कि सैयद अब्दुल रहीम की जीवनी पर बनी थी। अब उस श्रेणी में kartik aaryan भी आ चुके हैं, वो भी खेल के महान खिलाड़ी के जीवन पर एक फिल्म लेकर आ रहे हैं। चलिए जानते हैं कैसी है kartik aaryan की film chandu champion. Hello friends, Dabbler Cinema में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और नोटिफिकेशंस ऑन कर ले ताकि आप हमारे नए वीडियो को मिस न करें। और हाँ, अपनी राय जरूर दें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए अब जानते आज के वीडियो के बारे में। ये फिल्म लचीलेपन और साहस की एक प्रेरक सच्ची कहानी बताती है, जिसमें एक ऐसे व्यक्ति की भावना को दर्शाया गया है जिसने हार मानने से इनकार कर दिया। एक सिनेमाई अनुभव का वादा करता है जो रोमांचकारी और उत्साहजनक दोनों है। निर्माताओं के अनुसार chandu champion Murlikant Petkar के वास्तविक जीवन की कहानी और उसकी कभी हार न मानने की भावना पर आधारित है। ये फिल्म दर्शकों को लचीलापन, दृढ़ संकल्प और जीत की असाधारण यात्रा पर ले जाती है। फिल्म की कहानी chandu champion के इर्द गिर्द घूमती हुई नजर आती है, जो एक भूतपूर्व सैनिक है जो युद्ध के दौरान गंभीर रूप से घायल हो जाते हैं, जिससे वह शारीरिक रूप से अक्षम हो जाता है। अपार शारीरिक और भावात्मक चुनौतियों के बावजूद चंदू की अदम्य भावना उसे खेल के प्रति अपने जुनून को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करती है। फिल्म में मुरलीकांत पेटकर के भारतीय सेना में युद्ध के दौरान गंभीर रूप से घायल होने के बाद लेकर पैरालिंपिक में भारत के लिए पहला व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने तक के उनके सफर को दिखाया गया है। kartik aaryan ने इस फिल्म के जी तोड़ मेहनत किया है। बता दें कि ओलंपिक तैराकी चैंपियन वीरध्व खाड़े के मार्गदर्शन में kartik aaryan ने अपने तैराकी कौशल को पूर्णता निखारा है। अर्जुन पुरस्कार प्राप्त खाड़े ने फिल्म के लिए kartik aaryan को तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आठ से दस महीने के कठोर प्रशिक्षण के बाद kartik aaryan इस किरदार को निभा पाए हैं। तो वहीं फिल्म में Kabir Khan का निर्देशन शानदार है, क्योंकि उन्होंने मुरलीकांत पेटकर की वास्तविक जीवन की कहानी को बड़े पर्दे पर बखूबी पेश किया है। पटकथा अच्छी तरह से तैयार की गई है, जिसमें भावनात्मक और नाटकीय तत्वों का संतुलन प्रभावी ढंग से बनाया गया है। संवाद प्रभाव को बढ़ाता है, जिससे दर्शकों को चंदू के दर्द और जीत का हर पल महसूस होता है। chandu champion एक सम्मोहक स्पोर्ट्स ड्रामा है, जो अपने दर्शकों को प्रेरित करने और उनका मनोरंजन करने में सफल है।
kartik aaryan का समर्पित अभिनय Kabir Khan के निर्देशन के साथ मिलकर इसे अवश्य देखने लायक बनाता है। नाडियाडवाला और Kabir Khan द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित ये फिल्म kartik aaryan इस फिल्म में मुख्य किरदार में है। इसके अलावा इसमें katrina kaif, भुवन अरोरा, palak lalwani और एडोनिस काप्सलिस है। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत अनमोल है। हमें social media, Facebook and Instagram पर फॉलो करें। अपनी राय हमें जरूर दें। फिर मिलेंगे। जय हिंद।